Hello student, myself SHAILESH KUMAR MAURYA और आज हम अपने एन अवस्थी बुक के क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ को फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आज हम करेंगे आपके atomic structure से क्वेश्चन 31 से फिर फर्दर प्रोसीड करेंगे। अपने लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन 30 तक डिस्कस कर लिया था। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं एन अवस्थी बुक का एडिशन 12 यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो इसको आप ज्वाइन कर लो। इस पर मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स, टेस्ट पेपर और कोचिंग मटेरियल पोस्ट करता रहता हूँ। और अगर आपको कोई सा भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे भी पूछ सकते हो। वहाँ पे मैं आपकी क्वेरीज को आंसर करने की पूरी कोशिश करूँगा। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है 31, what is the ratio of time period T one by T two in the second orbit of hydrogen atom to the third orbit of helium atom. तो देखो हमें टाइम पीरियड निकालना है। पहले किसके लिए निकालना है, n is equals to 2 होना चाहिए। किसके लिए होना चाहिए, हाइड्रोजन के लिए होना चाहिए। अपॉन टाइम पीरियड किसके लिए निकालना है, uh, n is equals to 3 होना चाहिए और एलिमेंट कौन सा है मेरे पास, हीलियम प्लस। तो आपको पता होगा लास्ट वाले वीडियो मैंने आपको बताया था टाइम पीरियड जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है n cube upon Z square के। ये मैंने आपको डेराइव करके यहाँ पे समझाया था। तो इसी को सिंपली अप्लाई कर देते हैं। पहले के लिए अगर n cube by Z square लगाओगे तो एन का क्यूब यानी 2 का होल क्यूब कर दोगे, ठीक है, अपॉन जेड स्क्वायर, जेड तो 1 होता है हाइड्रोजन के लिए तो 1 का स्क्वायर लिख दोगे, ठीक, upon n is equal to 3 है तो 3 का whole cube divided by helium के लिए जेड कितना होता है 2, तो 2 का होल स्क्वायर कर दोगे। तो ये कितना हो जाएगा, 2 की पावर 5 हो जाएगा, 2 की पावर 5 हो जाएगा अपॉन 3 की पावर 3 हो जाएगा, यानी 32/27 हो जाएगा। ठीक है, तो ये आंसर हमारा आ जाएगा। ऐसा किस में दे रखा है, आपको दिख रहा है ऑप्शन बी में दे रखा है, जो कि हमारे लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो सिंपल से आपको मैंने पहले ही बताया था कि ये टाइम पीरियड वाला खूब सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिंपली होता है n cube by Z square से आपको आता है तो आप तुरंत टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The mass of an electron is m, mass m है, चार्ज ई है और accelerated through a potential difference of V volts. ठीक है, the velocity acquired by the electron. तो देखो मैं आपको बताता हूँ, पोटेंशियल डिफरेंस जो हम डिफाइन करते हैं वो होता है work done per unit charge होता है। पोटेंशियल डिफरेंस को जब हम डिफाइन करते हैं तो work done per unit charge को क्या कहते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस। तो पोटेंशियल डिफरेंस we दे रखा है, डब्ल्यू मान लो वर्क डन हुआ होगा, चार्ज कितना दे रखा है ई। तो इसको यानी इलेक्ट्रॉन को we potential में रिवॉल्व कराने में कितना वर्क डन करना पड़ा, तो आप बोल दोगे वर्क डन जो होता है वो ई वी के बराबर होता है। ठीक, ये हो जाता है। ठीक है, और आपको पता होगा कि जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, वर्क डन जो नेट वर्क डन होता है वो क्या होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होता है। ये तो हम फिजिक्स में पढ़ते भी हैं ना कि जो नेट वर्क डन होता है वो क्या होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो वर्क डन तो कितना हो गया है, ई वी हो गया, और चेंज इन काइनेटिक एनर्जी जब स्टार्टिंग में वेलो, देखो यहाँ पे रेस्ट से शुरू किया जा रहा है, जब रेस्ट से शुरू किया जा रहा है यानी स्टार्टिंग में वेलोसिटी कितनी रही होगी, जीरो, बा-, बाद में मान लेते हैं वेलोसिटी वी अचीव हो गई होगी, तो जो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी आई होगी वो कितनी आई होगी, हाफ एम वी स्क्वायर आ गई होगी, ठीक है, क्योंकि पहले तो काइनेटिक एनर्जी जीरो रही होगी। तो बस इन्हीं दोनों को इक्वेट कर देना और हमारा आंसर क्या होगा, आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको पूरा बैकग्राउंड भी समझाया कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, work done change in kinetic energy भी होता है, ठीक है। तो बस इसको बराबर कर देते हैं। देखो half M V square is equals to E into capital V, ये वी पोटेंशियल डिफरेंस है और ये वाला भी वेलोसिटी है। तो यहाँ से वी स्क्वायर क्या आ जाएगा, तो आप देख सकते हो two E capital V by M, और यही जब स्क्वायर हटाओगे तो यहीं पे क्या कर दोगे, रूट लगा दोगे, तो root two E V by M आ जाएगा। तो किसी ऑप्शन में दे रखा है, क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो next question, the ionization energy of helium, आपको हीलियम की आयोनाइजेशन एनर्जी दे दिया है कुछ इस तरह से, और आपसे पूछता है बेरिलियम थ्री प्लस की ionization energy second stationary phase में क्या होगी, ठीक है। सेकंड यानी सेकंड स्टेशनरी फेज यानी एन इज इक्वल्स टू में क्या होगी, ये आपको बताना है, ठीक है। तो आपको देख लो हाइड्रोजन का नहीं दिया है, हीलियम का दिया है, और बोलता है क्या होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने चाहिए, देखो मैं आपको बोलता हूँ कोई भी एनर्जी का फॉर्मूला आपने जब हाइड्रोजन के लिए याद किया था तो क्या याद किया था, thirteen point six into Z square by N square. तो मैं मान लूँ उस थर्टीन पॉइंट सिक्स को मैं कह देता हूँ कोई बीटा वैल्यू है, ठीक, बीटा वैल्यू है into Z square by N square. मैंने कोई वैल्यू नहीं रटी, मैंने मान लिया कि वहाँ पे बीटा वैल्यू कुछ होगी, ठीक है। तो मैंने एक एनर्जी का नया फॉर्मूला बना दिया, beta times Z square into N square. ये मान लो मेरा एक अपना खुद का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। अब देखो कैसे करोगे, तो हमें पता है हम यही एनर्जी का फॉर्मूला लगाते हैं एक बार हीलियम के लिए। तो बताओ beta into Z square, helium के लिए जेड कितना होता है टू, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, और n is equals to one के लिए करें क्योंकि आयोनाइजेशन एनर्जी की बात कर रहे हैं ना, तो एन वन होगा तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा। तो बीटा इंटू फोर की वैल्यू बोल रहा है नाइनटीन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस एटीन, ठीक। तो आप बताओ बीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, बीटा की वैल्यू आ जाएगी nineteen point six into ten की power minus eighteen divided by four. तो ये आ गया, ठीक है। अब मेरे को किसके लिए निकालना है फॉर्मूला, आप बताओ, मेरे को निकालना है बेरिलियम थ्री प्लस के लिए। तो मेरा एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, बीटा इंटू जेड स्क्वायर, ये बीटा इंटू क्या होगा मेरा formula, Z square by N square हो जाएगा। बीटा की वाली वैल्यू रख दूँ मैं, यहाँ से जो निकाल ली है बताओ, 19.6 इंटू टेन की power minus eighteen divided by four into, अब बताओ जेड स्क्वायर, तो बेरिलियम के लिए जेड कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा बेरिलियम के लिए, तो 4 का स्क्वायर अपॉन, बताओ n is equal to two, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 2 का होल स्क्वायर, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ से अगर आप कैंसिल करोगे तो ये हो जाएगा 16, ये हो जाएगा 4 इंटू फोर, ये भी 16, तो ये सब आपस में कैंसिल, बस क्या बच जाएगा 19.6 इंटू टेन की पावर माइनस एटीन, जो कि किस ऑप्शन में दे रखा है, किसी में भी नहीं दे रखा है, तो इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा option D, none of these हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो देखो अब मेरे को यहाँ पे बीटा की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि अगर आप निकालने की कोशिश करोगे तो ये वैल्यू नहीं आएगी, यानी एग्जामिनर ने एक हाइपोथेटिकल हमको बोल दिया कि मान लीजिए कि फार्मूला 13.6 वाला नहीं अप्लाई हो रहा है, कोई और फार्मूला अप्लाई हो रहा है, तो हमने मान लिया कि कोई बीटा वैल्यू होगी, उसी हिसाब से कैलकुलेशन शुरू कर दिया। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है जो आपको बताता है कि कभी-कभी हमें हाइपोथेटिकल वैल्यूज़ लेने पे भी मजबूर किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 34 देखते हैं। The energy of second Bohr orbit in the hydrogen atom is इतना, सेकेंड ऑर्बिट में एनर्जी ये है, the energy of second Bohr orbit of helium plus, तो क्या होगा, इसमें तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको सिंपली पता है एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, minus thirteen point six into Z square by N square होता है। अच्छा इसमें क्यों नहीं दिक्कत है, क्योंकि हमको पता है, आपको याद भी होगा, पहले ऑर्बिट में एनर्जी आती 13.6, दूसरे में आती 3.41, फिर तीसरे में क्या आती है 1.51, तो इसी तरह से ये चीज़ें क्या करती हैं, प्रोसीड करती हैं, तो ये उसी के बराबर है, तो कोई भी हमको दिक्कत उसमें नहीं आएगी, ठीक है। तो चलो, अ, या तो इसको इस तरह से कर लो या इस वाले फॉर्मूला से कर लो, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो चलो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं, देखो इसको इस तरह से भी कर सकते हो, जैसे मान लो एनर्जी फर्स्ट ऑर्बिट के लिए बोलोगे तो ये किस पे एनर्जी डिपेंड कर पे कर रही है, Z square by N square पे डिपेंड कर रही है, तो दोनों का मैं रेशियो ले लूँ, एक बार हाइड्रोजन के लिए और एक बार हीलियम के लिए, इस तरह से ले लो। तो चलो एनर्जी ऑफ, मैं ऐसा लिख देता हूँ, helium upon energy of hydrogen is equals to Z square by N square करेंगे, ठीक है। तो Z square by N square करोगे तो आप बताओ हीलियम के लिए एन की वैल्यू कितनी है, हीलियम के लिए एन की वैल्यू 2 लेना है, ठीक, एन की वैल्यू 2, और जेड की वैल्यू भी कितनी है हीलियम के लिए 2 है, तो जेड बाई एन जब हीलियम के लिए लगाओगे तो उसके लिए तो 1 हो जाएगा, तो यहाँ पे तो 1 आ जाना है, ठीक, अपॉन इसके लिए क्या करोगे, Z square by N square करोगे तो इसके लिए जब करोगे तो हाइड्रोजन के लिए जेड कितना है 1 और एन कितना है 2, तो वन बाई टू का होल स्क्वायर ये हो जाएगा, ठीक है, ये मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ। तो अब सिंपली क्या बचा, एनर्जी ऑफ हीलियम हमको निकालना है, एनर्जी ऑफ हाइड्रोजन क्वेश्चन में दे ही रखा है, तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो सिंपली क्या हो जाएगा, 4 times into energy of hydrogen हो जाएगा, जो कि है 3.41, तो 3.41 कर दिया और जो आएगा वो हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा, यानी फोर इंटू थ्री ट्वेल्व के लगभग आ जाएगा, तो ये 13.64 आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है। देख लो फिर से कैसे किया हमने, एनर्जी का सिंपल सा फॉर्मूला था Z square by N square, बस दो बार इसको कर दिया, सिंपली एनर्जी फॉर हीलियम लिख दिया अपॉन एनर्जी ऑफ हाइड्रोजन लिख दिया, और दोनों के लिए इधर भी जेड बाई एन की वैल्यू निकाली, इधर भी जेड बाई एन की वैल्यू निकाली, ये सब हमको पता ही था, ये भी पता ही था, तो सिंपली एनर्जी ऑफ हीलियम हमारा हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। आपको ये फॉर्मूला पता है, ये क्वेश्चन में कहता है आपको ये फॉर्मूला पता है, आपको ई वर्सेस जेड स्क्वायर का ग्राफ बनाना है। तो देखो energy N is equals to minus thirteen point six upon N square into Z square. ठीक है, चलो अब देखो मैं मान लेता हूँ इस एनर्जी को y मान लेता हूँ, y is equals to minus N को बोला है कांस्टेंट मान लीजिए, जब आप n को कांस्टेंट मान लोगे तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। मैं इसको मान लेता हूँ कोई भी m, ठीक, और z स्क्वायर के टर्म में बताना है, z स्क्वायर के टर्म में ही बताना है, तो इसको मान लो x, तो y is equals to minus M X type curve बन गया, और y is equals to minus M X क्या होगा, ओरिजिन से तो पास करेगा लेकिन नेगेटिव स्लोप है, तो ये वाला लाइन हो जाएगा। ऐसा किस फिगर में बना हुआ है, ऑप्शन बी में बना हुआ है, जो कि क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से सिंपल सा क्वेश्चन है, मेरे को लगता है आपको समझ में आ गया होगा। सिंपल सा मैथमेटिकल है, दो को मान लो, इसको भी कांस्टेंट है तो इसको मान लिया, ये वेरी करा एक्स, ये हो गया वाई, और ये सब कांस्टेंट ही था तो इसको एम मान लिया, आगे माइनस लगा हुआ था तो y is equals to minus M X type curve हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question thirty six, if epsilon naught be the permittivity of vacuum and r is the radius of hydrogen atom, which electron then the electron is revolving with the velocity। आपको ये बताना है। देखो सिंपली आपको पता है कि जब कोई इलेक्ट्रॉन किसी न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमता है, ये जब कोई इलेक्ट्रॉन है ये न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्व करता है, तो आपने बोहर्स पोस्टुलेट में पढ़ा होगा ये सारी चीज़ें कि यहाँ पे ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, रदरफोर्ड वाले में पढ़ा होगा कि ये जो अट्रैक्शन है, ठीक है, ये जो अट्रैक्शन है ये किसकी वजह से है, तो ये आपको पता होगा सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से कर रहा है। यही सेंट्रीपिटल फोर्स फाइनली किसमें के अंदर कन्वर्ट हो जा रही है आपका, देखो इस डायरेक्शन में क्या लग रहा है, इस डायरेक्शन में लग रहा है अट्रैक्शन, इधर लग रही है अट्रैक्शन वाली फोर्सेस, बाहर के डायरेक्शन में क्या लग रही है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस। तो इलेक्ट्रॉन तभी तक रिवॉल्व करेगा इस स्टेशनरी ऑर्बिट में जब ये एसिलरेशन, जो इधर अट्रैक्टिव फोर्सेस है और ये जो सेंट्रीपिटल फोर्सेस है वो दोनों क्या हो, बराबर हो। जब तक ये बराबर रहेंगी इलेक्ट्रॉन इस ऑर्बिट में रिवॉल्व करता रहेगा। यही तो रदरफोर्ड ने हमें बताया था, ठीक है। तो बस इसी को यहाँ पे कर देना, यानी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बराबर होनी चाहिए फोर्स ऑफ सेंट्रीफ्यूगल के, ठीक है। चलो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तो आपको पता है K Q one Q two by R square लिखते हैं, तो के, ठीक है, एक तो है देखो हाइड्रोजन एटम, तो हाइड्रोजन एटम के ऊपर क्या होता है, प्लस वन चार्ज होता है, तो प्लस ई चार्ज कर लिया, ठीक। एक है मेरे पास इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पर भी क्या चार्ज होता है, ई, तो के ई ई लिख लिया, K Q one Q two upon R square मान लेते हैं आर स्क्वायर, ठीक, इज इक्वल्स टू, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का क्या फॉर्मूला होता है, एम, ठीक, M V square by R. हमें तो वेलोसिटी निकालनी है तो हमने मान लिया वी स्क्वायर अपॉन आर मान लेते हैं, ठीक।
एक आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा, और आपको पता है के को ही क्या लिखते हैं, के का फॉर्मूला होता है one upon four pi epsilon naught, यही तो फॉर्मूला होता है के का, ठीक है। तो इसको यहाँ पे पुट कर देना है। तो सिंपली अगर अभी हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से अभी यहीं पे इसको एक बार सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, K E square by R is equals to M V square. तो यहाँ से सिंपली अगर आप देखोगे तो वी की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी ई, ठीक है, अंडर रूट, ये ई स्क्वायर है ना, तो ये एक तो बचा रह जाएगा के बाई आर एम, ऐसा आ जाएगा के बाई आर एम, और के की वैल्यू पुट कर देनी है तो one by four pi epsilon naught, ये वाला एक्सप्रेशन आ जाएगा, ठीक है। अब देख लो इस एक्सप्रेशन से कौन सी चीज़ मैच कर रही है, तो आपको दिख रहा होगा ऑप्शन ए जो है वो मैच कर जा रहा है, के की वैल्यू रख दो बस one by four pi epsilon naught, तो आपको दिखने लगा होगा ऑप्शन ए क्या कर रहा है, वो मैच कर जा रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से क्या हो जाएगा ये, बस सिंपल ध्यान रखना, रदरफोर्ड का बेसिक सा है कि इधर अट्रैक्शन और इधर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, ठीक। चलो next question thirty seven, which of the following statement is are consistent with Bohr theory of atom. Bohr theory के हिसाब से कौन सी स्टेटमेंट सही है? An electron can remain in a particular orbit as long it is continuously absorb radiation of a definite frequency. देखो अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिट में है, ठीक, इसके ऊपर अगर इसने कोई फ्रीक्वेंसी एब्जॉर्ब कर लिया तो ये फिर इस स्टेट में नहीं रहेगा, जैसे ही एब्जॉर्ब करेगा ये किसी हायर स्टेट में चला जाएगा, समझ रहे हो। तो अगर ये कंटिन्यूसली एब्जॉर्ब करेगा तो ये तो हायर स्टेट में बढ़ता चला जाएगा, उसी में थोड़ी रहेगा। तो पहली स्टेटमेंट तो रॉन्ग, ठीक है। The lowest energy of the orbit are the closest to the nucleus. हाँ, जो जितना पास रहता है उसको उतनी एनर्जी उसकी कम होती है, ठीक है। आपको पता है जैसे ये इलेक्ट्रॉन है इस ऑर्बिट में भी रिवॉल्व करता है, जब एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, जब हायर एनर्जी होगी तो आगे चला जाएगा, अपने से दूर, न्यूक्लियस से दूर वाले ऑर्बिट में चला जाएगा, तो जितना पास है उसकी एनर्जी कम है। All electron can jump from K to M shell by emitting radiations of different frequency. देखो के शेल ये होगा, एल शेल ये होगा और एम शेल ये होगा। आपको कहाँ से जाना है, के से कहाँ जाना है, एम शेल में जाना है आपको, ठीक है। तो आप बताओ के से एम में कैसे जाओगे, एब्जॉर्ब होगी एनर्जी तब तो जाओगे ना, इमिट कर दोगे तो, तो वो ऊपर से नीचे आ जाओगे, एब्जॉर्ब करोगे तब तो ऊपर से नीचे से ऊपर जाओगे। तो यहाँ पे क्या लिख दिया, इमिट शब्द लिख दिया, जो कि क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो केवल और केवल करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, ऑप्शन टू की करेक्ट है। बात समझ में आ रही है? तो छोटे छोटे टर्म है जिसको हम जल्दी ध्यान नहीं देते, ठीक। तो ये आपको मेरे को लगता है समझ में आ गया होगा। Next question, the ionization potential of electron in the ground state of hydrogen atom is 13.6 electron volt. What would be the ionization potential of the first excited state बताना है लिथियम टू प्लस के लिए। तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट का मतलब क्या होता है, n is equals to two होता है। कई बार जल्दबाजी में एन इक्वल वन हम कर देते हैं, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट लिखा है, सिंपल सा है, आपका फॉर्मूला लगा देंगे, energy is equals to minus thirteen point six into Z square. Z की वैल्यू कितनी हो जाएगी लिथियम के लिए, जेड की वैल्यू हो जाएगी थ्री, तो थ्री का स्क्वायर नाइन, एन की वैल्यू फोर, एन की वैल्यू टू है तो Z square by N square, तो ये फोर हो जाएगा। तो बस इसको आप सॉल्व कर लेना, ठीक है। यहाँ पे मॉडुलस बताना है, आयोनाइजेशन एनर्जी बतानी है, तो ये प्लस कर लो, ठीक है, वैल्यू बतानी बस। तो ये हो जाएगा thirteen point six into two point five है, तो ये अप्रॉक्स थर्टी के लगभग चला जाएगा, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Next question thirty nine, what is the energy content per photon for the light frequency. अच्छा देखो, फ्रीक्वेंसी दे रखा है, आपसे एनर्जी पूछता है, तो आपको पता है ना एनर्जी के दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो होता है एच न्यू, और न्यू को ही लिख सकते हैं सी बाई लैम्डा, तो उसी लिए क्या होता है एच सी बाई लैम्डा। तो पहले वाले में थर्टी नाइन क्वेश्चन में E is equals to H nu लग जाएगा। एच क्या है, एच की वैल्यू क्या प्लैंक्स कांस्टेंट की six point six two six into ten की power minus thirty four joule per second, joule second है, ठीक है। तो बस एच की वैल्यू पता ही है, फ्रीक्वेंसी दे ही दिया, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, तो और आप जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी वाला, ठीक है। कुछ करना नहीं है, मल्टीप्लाई करना वो आप कर सकते हो, ठीक है। और क्वेश्चन फोर्टी देख लेते हैं। वेवलेंथ दे दिया इस बार, वेवलेंथ कितना दे दिया, नाइन्टी वन नैनोमीटर दे दिया। अच्छा इसको देख लो, देखो एनर्जी का एक फॉर्मूला याद कर लो, एनर्जी इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये एकदम मैं जो फॉर्मूला बता रहा हूँ इसको एकदम याद ही कर लो, देखोगे कि हमेशा ही काम आता है। एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी जब आप ये रखोगे वन टू, इसको फिर से लिख देते हैं, एनर्जी इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, ये होता है one two four zero upon lambda in nanometre. ये एकदम याद कर लो, बहुत जगह काम आएगा। मैंने कई बच्चों को देखा है एनर्जी का फॉर्मूला वही रखते हैं एच सी बाई लैम्डा, फिर क्वेश्चन में ऑप्शन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में रहते हैं, फिर वो कन्वर्ट करते रहते हैं, पूरा टाइम उसी में ख़राब हो जाता है। तो ये प्रैक्टिस नहीं, इसको याद कर लो, एकदम लर्न हो जाना चाहिए कि one two four zero upon lambda in nanometre, अगर इसको रखेंगे तो एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही आएगी। डायरेक्ट पुट करो, ठीक, डायरेक्ट पुट करोगे तो क्या आ जाएगा, one two four zero upon ninety one कर दोगे, बस इसको सॉल्व करना है। इसको जैसे ही सॉल्व करोगे तो आ जाएगा थर्टीन पॉइंट सिक्स आ जाएगा, जो कि डी ऑप्शन में दे रखा है, वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा ये मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि एनर्जी का आज से हम ये भी फॉर्मूला ध्यान रखेंगे, एनर्जी जो कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होगी वो हो जाएगी, फिर से बोलो मेरे साथ, one two four zero upon lambda in nanometre, और इसमें जो आंसर आएगा वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगा। और इसको आप कैसे डिराइव कर सकते हो, एच सी का मल्टीप्लाई कर लेना, जो भी वैल्यू आ जाएगी उसको, उसको वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से डिवाइड कर देना, आप देखोगे कि ये आ जाएगा वन टू फोर जीरो आ जाएगा। आप सिंपली कन्वर्जन फैक्टर से भी देख सकते हो, ठीक है। चलो तो ये तो कुछ क्वेश्चन थे हमारे, हमने आज थर्टी वन से फोर्टी क्वेश्चन तक डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर करना, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना और साथ ही साथ किसी ग्रुप में शेयर ज़रूर से ज़रूर कर देना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कर देना। और अभी तक अगर आपने टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी अच्छे मटीरियल्स आपके मैं पोस्ट करता रहता हूँ। So that's all for today and thank you for watching.